class 11th के सभी विद्यार्थियों, जो आपका 3 अप्रैल के दिन जो आपका mp board में पेपर है होने जा रहा है, ठीक है, उसका पूरा सॉल्यूशन दूंगा। देख लीजिए, नोट्स तैयार करा लिए, ठीक है, ये देख लीजिएगा पूरा, ठीक है, पूरी पीडीएफ भी बताऊंगा कहां से डाउनलोड करनी है, साथ ही साथ सॉल्यूशन भी समझाऊंगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। यही प्रश्न आपके हुबहू पेपर में आने वाले हैं। वीर गाथा काल, ठीक है, की जो प्रसिद्ध रचना है वो क्या है? चलिए सबसे पहला पढ़ते हैं वीर गाथा काल की जो प्रसिद्ध रचना है, ठीक है, तो ये आ जाएगा आपका पृथ्वीराज रासो। चंद मल्लिकार्जुन का क्या अर्थ है? तो इसका है शिव। खड़ी बोली गद्य की प्रथम रचना है। देखिए पूरा सॉल्यूशन दूंगा आपको, बिल्कुल निश्चिंत रहना है, ठीक है। ग-, खड़ी बोली जो गद्य की प्रथम रचना कौन सी है? तो गोरा बादल की कथा। चित्रपट संगीत का परा-, पराय कहा जाता है, ठीक है, तो इसको कहा जाता है लता मंगेशकर को, ठीक है। बढ़िया से कंप्लीट कर लीजिएगा आप, ठीक है, यहाँ से देख लीजिएगा। ये पत्र, पत्रकारिता लोकतंत्र का स्तंभ है, कौन सा है? तो ये आ गया आपका चौथा। ना, निम्नलिखित में से विज्ञान संबंधी तकनीकी शब्द है, तो यहाँ पर जाएगा नाभिक। अब है क्वेश्चन नंबर 2 में है रिक्त स्थान। कवि भवानी प्रसाद मिश्र अपने पिता के पांचवें पुत्र थे। कौन से थे? पांचवें। गीत फरोस कविता के जो रचयिता है, गीत फरोस कविता के एक रचयिता हो गया भवानी प्रसाद मिश्र। प्रसाद मिश्र, ठीक है। जामुन में पेड़ के पेड़ के नीचे दबे आदमी का की क्या पूर्ण हो चुकी थी? तो फाइल पूर्ण हो चुकी थी। यहाँ पर लिख देते हैं फाइल। मध्य प्रदेश में भीम बेटका की गुफाएं शैल चित्रों से जानी जाती है, तो यहाँ पर लिख देते हैं भीम बेटका। डायरी नितांत रिक्त स्थान की रचना है, ठीक है, वैयक्तिक, वैयक्तिक। प्रबंध काव्य दो म-, के दो भेद है, महाकाव्य और खंड काव्य, तो यहाँ पर लिख देते हैं प्रा। तुम काम नहीं करोगे मैं निपात, ठीक है, शब्द कौन सा है? नहीं है। चलिए अब है सही जोड़ी, देखिए स्क्रीनशॉट ले लिया आपने, बढ़िया से कंप्लीट कर लीजिएगा, ठीक है, ये है सही जोड़ी, ठीक है। चलिए पहला जो है आपका, पहले के यदि मिलान करोगे तो आपका आ जाएगा आ शाश्वत, ठीक है, ये हो जाएगा। ओस के फूल गद्य संग्रह, गरबा, गरबा आप सब जानते हैं गुजरात में जाना जाना जाता है हमारा, ठीक है। मानव ज्ञान से संबंधित सूचना, ठीक है, विश्व ज्ञान कोश, तो ये हो गया चौथा है। मुक्तक छंद, देखिए मुक्तक छंद का दूसरा नाम केचुआ छंद भी है। शब्द युग्म जो होते हैं वो छह प्रकार के होते हैं, तो छठा का छः आंसर भी यही है, ठीक है, छः। चलिए इसके बाद में है एक वाक्य में उत्तर, जो कि मैंने पहले से भर लिए ताकि कम समय में पूरा चीज़ हो जाएगा। जगनीक द्वारा रचित कृति का नाम क्या है? परमाल रासो है। नेहरू जी के सवालों का जवाब किस व्यक्ति ने दिया था? हट्टे कट्टे जाट ने। धरातल पर बहने वाले पानी को क्या कहते हैं? पालर पानी के नाम से जाना जाता है। कंपनी उम्मीदवार को किसके आधार पर चुनती है? स्वव्रत के आधार पर। दसवां रस किसे माना गया है? तो दसवां रस माना गया वात्सल्य रस को। विस्तृत कलेवर वाले काव्य को क्या कहते हैं? महाकाव्य कहा जाता है। युग्म का अर्थ क्या होता है? युग्म का अर्थ होता है जोड़ा। देखिए सत्य और असत्य की यदि बात करूं तो धन धनराम कुशाग्र बुद्धि का बालक था, ठीक है, असत्य बात हो गई है। बादलों के घेरे कृष्णा सोबती का कहानी संग्रह सत्य है। बेबी के कुल कितने बच्चे थे? तो दो बच्चे थे, असत्य बात है, ठीक है। यहाँ पर सत्य सत्य पहले से रख दिए। यहाँ से क्वेश्चन नंबर छः से देखिएगा, पूरा सॉल्यूशन कंप्लीट है, घबराना नहीं है, ठीक है। ये जैसे आपका पहला प्रश्न इसमें देखिए छठे का कि प्रयोग प्रगतिवादी कविता की कोई दो विशेषता है, तो यहाँ से देखिए ये पूरा सॉल्यूशन भी तैयार है। चलिए पहले पेपर में बता देता हूँ, उसके बाद में यहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए सॉल्यूशन भी मिलेगा आपको ये, ठीक है, बढ़िया से कंप्लीट कर लीजिएगा आप। यही प्रश्न आपको 3 अप्रैल के दिन mp board में देखने को मिलेंगे। यहाँ से देख लीजिए, ठीक है। चाहे पेपर का आगे का फॉन्ट बदल दिया जाए लेकिन प्रश्न यही रहेंगे, क्योंकि देखिए सा, सामने mp board का जो कोई चीज़ है, ठीक है, वो सामने नहीं बता सकते आपको, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप तो निश्चिंत रहिए, आपको सब कुछ दिया जा रहा है, आप तो अच्छे से तैयारी करिएगा केवल, ठीक है। यहाँ से देख लीजिए ये, ये क्वेश्चन नंबर 20, यहाँ से देखिए इसका अथवा है ये, ठीक है। दसवीं के पेपर तो यहाँ तक के पूरे पेपर मैंने बता दिए, तो नौवीं के क्यों नहीं बताऊंगा, ठीक है। यहाँ से देखिए क्वेश्चन नंबर 21, ठीक है, और ग्यारहवीं के, ठीक है। यहाँ से देखिए इसका अथवा है ये, ये क्वेश्चन नंबर 22 है और ये क्वेश्चन नंबर 23, टोटल 23 प्रश्न है। चलिए इसका सॉल्यूशन अच्छे से हम देखते हैं यहाँ से, ठीक है। अच्छे से स्क्रीनशॉट लीजिएगा और कंप्लीट कर लीजिएगा। ये देखिए प्रगतिवादी कविता की कोई दो विशेषताएं लिखिए, ठीक है। स्क्रीनशॉट के माध्यम से थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं ताकि आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। इसके नीचे देख लीजिएगा, यहाँ पर भारतेंदु युग की दो प्रवृत्तियाँ, देखिए बच्चों ने यहाँ पर प्रश्न नहीं लिखा था पहले, तो आप प्रश्न देख लीजिए, यहाँ से नीचे दिया गया है, ठीक है, भारतेंदु युग की दो प्रवृत्तियाँ। इसके बाद में ये अगला जो प्रश्न है वो क्या था आपका, ये है, ठीक है। यहाँ से प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर कौन सा है ये, ये क्वेश्चन नंबर आपका सात है, ठीक है, ये उसका उत्तर हो गया है। ये क्वेश्चन नंबर आठ, ठीक है, यहाँ से देख लीजिएगा, ले लिया स्क्रीनशॉट, ठीक है, यहाँ से देख लीजिए, ये दूसरा आपका उसका, ये इसका अथवा वाला है, ठीक है, अथवा वाला था सॉरी। और ये क्वेश्चन नंबर आठ है, यहाँ पर देख लीजिए संकलन त्रयी लिखा हुआ है, संकलन त्रयी क्या है, हो गया स्क्रीनशॉट ले लिया। इसके बाद में इसी के अथवा का देख लीजिए, यहाँ पर कहानी के तत्व पहले प्रश्न नहीं लिखे थे बच्चों ने, तो वो मैंने लिखवाए हैं ताकि आपको देख लीजिए प्रश्न पढ़ोगे जब तो समझ में आएगा सारी चीज़ें, ठीक है। यहाँ से देखिए ये कहानी के तत्व हो गए हैं। चलिए इसके बाद में ये क्वेश्चन नंबर नौ आपका देख लीजिएगा, लेखिका मियाँ नसरुद्दीन के पास क्यों गई थी, हो गया। छोटा कर लेते हैं थोड़ा सा ताकि अच्छे से आपका स्क्रीनशॉट आ जाएगा। ये यहाँ से, ठीक है, ये हो गया प्रश्न तो हो गया है, ये यहाँ से उसका उत्तर है, ठीक है। इसी के बाद में इसका जो देखिए नौवे का अथवा का जो प्रश्न है ये यहाँ है, ठीक है। वैसे पेपर का आपने ले लिया होगा, ये इसके अथवा का प्रश्न है, यहाँ पर देख लीजिए। ये क्वेश्चन नंबर आपका दस है, ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर दस है और ये दस का अथवा है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख लीजिए, उत्तर क्रमांक ग्यारह डाला है, ठीक है। लिखने का तरीका भी बता दूंगा, वैसे आप टेंथ क्लास में सीख ही गए होंगे किस तरह से आपको उत्तर क्रमांक डालना है, और कोई सी भी कमी है, कोई सा उत्तर नहीं आता जैसे अपठित गद्यांश है, ठीक है, इसका आंसर कैसे बनाकर लिखेंगे, संदर्भ प्रसंग किस तरह से लिखोगे, वो सब कुछ एक्सप्लेन कर दूंगा एक वीडियो सेपरेट बनाकर। यहाँ से देखिए उदाहरण अलंकार, अलंकार, ठीक है, उदाहरण अलंकार की परिभाषा उदाहरण से ही समझाना है, ठीक है, यहाँ पर देख लीजिएगा। इसी के नीचे आपको शांत रस की परिभाषा देनी है, देख लीजिए, और इसका।